नमस्ते बच्चों, आज हम नवभारती पुस्तक के पाठ पाँच, नन्हा पौधा के प्रश्न उत्तर और शब्दार्थ करेंगे। आइए देखते हैं हमारा नन्हा पौधा। सबसे पहले हैं शब्दार्थ। आइए देखें शब्दार्थ कौन कौन से हैं। नंबर वन है अंधकार, अंधेरा, कड़ी, कठोर, वर्षा, बरसात, प्रदूषण, हवा, पानी आदि का गंदा होना। दोबारा बोलेंगे, अंधकार, अंधेरा, कड़ी, कठोर, वर्षा, बरसात, प्रदूषण, हवा, पानी आदि का गंदा होना। आगे बढ़ते हैं। चहल पहल, रौनक, रखवाली, देखभाल, डाल, टहनी, नम, गीला। इसको दोबारा बोलेंगे एक बार फिर। चहल पहल, रौनक, रखवाली, देखभाल, डाल, टहनी, नम, गीला। ये हमारे आठ शब्दार्थ हैं जिन्हें आपको सुंदर हस्तलेखन से कॉपी में लिखना है, उत्तर पुस्तिका में लिखना है। नेक्स्ट जो है आपकी स्लाइड वो है श्रुतलेख या वाचन। ये आपकी मम्मी आपको बोलेंगी और आप सबको इन डिक्टेशन वर्ड्स को कॉपी में लिखना है। आपकी मम्मी बोलेंगी और आप सुनकर लिखेंगे, ठीक है? इसमें कोई चीटिंग नहीं करेगा। मम्मा बोलेंगी आपकी और आपको अपनी कॉपी में लिखना है। आइए देखें कौन कौन से हैं। अंधकार, हरियाली, प्रदूषण, राक्षस, करतब और मुलायम। ये मैंने आपको छह ही दिए हैं। दोबारा इनका प्रोनाउंसिएशन सुनेंगे, उच्चारण दोबारा सुनेंगे। अंधकार, हरियाली, प्रदूषण, राक्षस, करतब, मुलायम। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं हम। अब हैं हमारे प्रश्न उत्तर। हमारी बुक में जो प्रश्न उत्तर दिए हैं सुंदर हस्तलेखन से आपको श्रुतलेख के बाद में प्रश्न उत्तर कॉपी में लिखने हैं। देखिए पहला प्रश्न, प्रदूषण राक्षस को किसने और कैसे भगाया? पहला प्रश्न है, प्रदूषण राक्षस को किसने और कैसे भगाया? इसका उत्तर है, प्रदूषण राक्षस को पेड़ दादा ने भगाया। प्रदूषण राक्षस को पेड़ दादा ने भगाया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। प्रश्न नंबर है हमारा दो। दूसरा प्रश्न है, पेड़ दादा ने नन्हे बच्चों को क्या समझाया? हमारा प्रश्न है, पेड़ दादा ने नन्हे बच्चों को क्या समझाया? उत्तर देखिए, पेड़ दादा ने समझाया कि बच्चों, तुम्हें पेड़ों का नाम ऊंचा करना है। पेड़ दादा ने क्या समझाया? पेड़ दादा ने समझाया कि बच्चों, तुम्हें पेड़ों का नाम ऊंचा करना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। प्रश्न नंबर तीन। तीसरा प्रश्न है, सूरज ने बच्चों को क्या सीख दी? हमारा प्रश्न है, सूरज ने बच्चों को क्या सीख दी? उत्तर की ओर ध्यान देंगे। सूरज ने कहा, प्यारे बच्चों, पेड़ों को मत काटो और ढेर सारे बीज बो। क्या कहा सूरज ने? सूरज ने कहा, प्यारे बच्चों, पेड़ों को मत काटो और ढेर सारे बीज बो। ठीक है, ये हमारा प्रश्न था। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर चार, ध्यान देंगे। पेड़ों से मिलने वाली कोई चार चीज़ों के नाम लिखिए। पेड़ों से मिलने वाली कोई चार चीज़ें जिनका नाम हमें लिखना है। तो कौन कौन सी चार चीज़ें हमें पेड़ों से मिलती हैं? शुद्ध और ताज़ी हवा, नंबर दो फल और फूल, नंबर तीन दवाइयाँ और नंबर चार लकड़ी, है ना? कौन कौन सी चीज़ें हमें पेड़ों से मिलती हैं सोचेंगे। देखिए क्या क्या है। शुद्ध ताज़ी हवा, फल फूल, दवाइयाँ, लकड़ी, ईंधन, गोंद, बहुत कुछ मिलता है, है ना? फर्नीचर के लिए लकड़ी। तो ऐसा है, आप इसमें ये भी लिख सकते हैं और कोई भी चीज़ें लिखना चाहें तो वो भी लिख सकते हैं। जो आपके मन में चार चीज़ें आती हैं आप वो भी लिख सकते हैं, नहीं तो सेम टू सेम ये भी लिख सकते हैं जो आपकी यहाँ पर स्लाइड में आपको दिख रही हैं। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। आज की क्लास में इतना ही। आज हमने पाठ पाँच के शब्दार्थ प्रश्न उत्तर किए। ठीक है, सभी को शब्दार्थ, प्रश्न उत्तर और श्रुत लेख शब्द तीनों चीज़ें बहुत सुंदर हैंडराइटिंग से अपनी कॉपी में, नोटबुक में सबको लिखना है। नमस्ते सभी को, धन्यवाद।